हेलो Friends, आज का video काफ़ी यूजफुल होने वाला है। आज के इस video में हम आपको google pay में credit card add करने से संबंधित प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, video बिल्कुल ही छोटा होने वाला है, video को किसी भी प्रकार से स्किप ना करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसे ही टेक रिलेटेड जेन्युइन कंटेंट देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। video पसंद आए तो लाइक करें, Friends में अधिक से अधिक शेयर करें। तो आइए अब video की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, इस video की शुरुआत में हम आपको बता दें कि हम आपको तीन से चार ऐसे ट्रिक्स बताएंगे जिनके मदद से आप अपने Credit Card को आसानी से google pay अकाउंट में लिंक कर पाएंगे। अगर दोस्तों ये तीन से चार ट्रिक्स में आपके साथ कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं है तो आपका Credit Card निश्चित तौर पर google pay अकाउंट में लिंक हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर google pay का यूजर इंटरफेस देख पा रहे हैं। अब दोस्तों सबसे पहले आपको अपना google pay ऐप अपडेट कर लेना है ताकि आपको ये फीचर मिल सके। अब दोस्तों सिंपल सा सबसे पहले आपको अपने आइकन पे क्लिक करना है। जब आप अपने आइकन पे क्लिक करते हैं तो अब आपको यहाँ पर पे बिजनेस debit credit card का ऑप्शन मिलता है, इसे सेलेक्ट करना है। उसके बाद प्रोसीड। जब आप प्रोसीड करते हैं तो अब आपको यहाँ पर अपना Credit Card नंबर इंटर करना होता है। अब दोस्तों जब आप अपना Credit Card नंबर इंटर करते हैं तो दोस्तों अगर इस फीचर के लिए आपका Credit Card एक्सेप्ट नहीं हो रहा है तो Card type not accepted का ऑप्शन शो होता है, यानी कि आपका कार्ड इस फीचर के लिए एलिजिबल नहीं है। अब दोस्तों जब आप अपना Credit Card नंबर इंटर करते हैं और सक्सेसफुली अगर आपका Credit Card एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो आपके Credit Card के नंबर के सामने आपका Credit Card का कैटेगरी शो होता है कि आपका Credit Card किस टाइप का है। तो दोस्तों अगर आपका Credit Card एक्सेप्ट कर लिया गया है फिर भी आपका Credit Card नेक्स्ट स्टेप में ऐड नहीं हो पा रहा है तो आज के इस video में हम आपको चार ऐसे ट्रिक्स बताएंगे जिनकी मदद से आप पता कर पाएंगे कि आपका Credit Card क्यों ऐड नहीं हो रहा है। तो दोस्तों अगर आपके साथ जो मैं आपको चार ट्रिक्स बता रहा हूं उनमें से एक भी प्रॉब्लम आपके साथ है तो आपको सबसे पहले इन प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा, तभी जाकर के आप अपने Credit Card को अपने google pay अकाउंट में लिंक कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं और बताते हैं स्टेप बाय स्टेप चारों ट्रिक्स। तो दोस्तों सबसे पहले पहले ट्रिक्स के तौर पर आपको देखना है कि आपका Credit Card के साथ लिंक्ड मोबाइल नंबर एक्टिव है कि नहीं, क्योंकि दोस्तों Credit Card वेरिफिकेशन के दौरान आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाता है। इसलिए अगर आपका Credit Card से लिंक्ड मोबाइल नंबर एक्टिव नहीं है तो आपका कार्ड का वेरिफिकेशन नहीं हो पाएगा और आप अपने Credit Card को अपने google pay अकाउंट में लिंक नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों दूसरे ट्रिक के तौर पर सबसे पहले आपको देखना है कि आपका Credit Card ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए इनेबल है कि नहीं। तो दोस्तों अगर आपका Credit Card ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए इनेबल नहीं है तो आपको सबसे पहले अपने Credit Card को ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए इनेबल करना होगा, तभी जा कर के आप अपने Credit Card को google pay के इस फीचर के लिए ऐड कर पाएंगे। तीसरे ट्रिक के तौर पर सबसे पहले आपको देखना है कि Credit Card का कैटेगरी मास्टर कार्ड या फिर वीज़ा कार्ड से है कि नहीं। अगर आपका Credit Card मास्टर कार्ड या फिर वीज़ा कार्ड का नहीं है तो आपका Credit Card इस फीचर के लिए एलिजिबल नहीं है। इसके अलावा चौथे ट्रिक के तौर पर सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि आपका Credit Card किस बैंक से लिंक है। दोस्तों कुछ सेलेक्टेड बैंक्स की हैं जिनके Credit Card google pay के इस फीचर के लिए एलिजिबल किए गए हैं। अब दोस्तों इन चारों प्रॉब्लम्स में से कोई सा भी प्रॉब्लम आपके साथ नहीं है तो फाइनली आपको अपने बैंक में कांटेक्ट करना है। आपके बैंक वाले आपको बताएंगे कि आपका Credit Card google pay में क्यों ऐड नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार मैंने आपको चार से पाँच ट्रिक्स बताए। इन पांचों ट्रिक्स में से अगर आपके साथ कोई भी प्रॉब्लम है तो सबसे पहले आपको इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है, तभी जा कर के आप अपने Credit Card को अपने google pay अकाउंट में आसानी से लिंक कर पाएंगे। तो दोस्तों आई होप कि video आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक करिए, फ्रेंड्स में शेयर करिए और हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसे ही टेक रिलेटेड बिल्कुल जेन्युइन कंटेंट देखने के लिए हमारे इस लर्न इजीली Yt चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिए। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।